तो हमारी बहुत ही मज़ेदार रेस्टरिनल स्टाइल चिकन रेट कड़ाई बनकर तैयार हो चुकी है असलामुलेकुम और वेलकम बेक टू माई निव वीडियो आज मैं आप लोगों को बनाना बताऊंगी रेस्टरिनल स्टाइल चिकन रेट कड़ाई सबसे पहले कड़ाई में इस्तमाल होने वाले अर्ज़ा बता देती हूँ लेकिन उससे पहले अगर आपनी मेरा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया तो मेरा चैनल सब्सक्राइब कर ले कड़ाई के लिए आदा किलो चिकन, आदा पाउ दही, एक पाउ टिमाटर तेमाटर के मैंने चिल के उतार कर इनको पीसिस कर लिया है वन टी स्पून काली मिच, वन टी स्पून लाल पीसी मिच, हाफ टी स्पून इसमें कुटी लाल मिच, वन टी स्पून धनिया है सुफैद और इसको भून कर मैंने कूट लिया है वर्टी स्पून सुफेद जीरा इसको भी भून कर मैंने पीस लिया है या कूट लीजिए नमाख हजबेजाइका और वर्टी स्पून इसमें कसूरी मेती है अद्रक का मैंने एक टुकड़ा लिया था इसको मैंने बारिक चौप कर लिया है तीन हरी मिर्चे इसको बीच में से दो कर लीजे और चंद पते हरा धनिया है और हाफ कप इसमें ऑईल है अजज़ा मैंने आपको बता दिये हैं तो चलिए कड़ाई के फ़र्स स्टेप की तरफ चलते हैं मैंने पैन लिया है जिसमें मैं कड़ाई बनाऊंगी इसको मैंने हीट कर लिया है अच्छे से आप मैं इसमें हाफ कप ओल लिया था अच्छे से गरम हो चुका है अब मैं उसमें एड़ करूँगी दो टेबिली स्पून पिसा अधरक लसन अधरक लसन में अज़्जा में आपको बताना भूल गई थी इसको अधरक लसन को डाल कर आप अच्छे से दो मिनट बस आप इसे फ्राई कर लीजे अधरक लसन हमारा अच्छे से भून चुका है अब मैं इसमें वो जो मैंने आदा किलो चिकन लिये वो एड़ करूँगी और इसको मैं ब्राउन होने तक पकाऊँगी जब तक चिकन का कलर चेंज ना हो जाए उस वक्त तक अधरक लसन और चिकन को मैं पकाऊँगी चिकन अच्छे से फ्राय हो चुका है यह देखिए इसका ब्राउन कलर आना शुरू हो चुका है जब चिकन का यह कलर आ जाए तो इसमें मैंने जो अर्ज़ा आपको बताए थे आदा पाउ दही यह सारे मसाले एड़ कर दीजे इसमें और इसको दो से तीन मिनट इसको पका चिकन अच्छे से इसमें फ्राय हो चुके है हमने सिर्फ दो मिनट इसको पकाना है अब मैं इसमें टिमाटर एड़ करूंगी और टिमाटर एड़ करके मैं इसको कवर कर दूंगी यह चिकन कडाई बहुत टेस्टी बनती है आप इसे जरूर ट्रॉय कीजेगा और मुझे कम इसे मिक्स करिए और इसे कवर कर दीजेगे जिये रितिकरे निकालकर मैंने डाले अगर आपढ़को पसंद था बढसे मेंने चिर्प कर देंगे अब हम तेसे और कर देंगी आफ मउदो तक शबा þर ज Schlagis हैं तो चलिए हम चेक करतेंगे हमारी चिकन कहां तक पहुंची है बहुत ही मज़ेदार हुजबू आ रही है इसकी तो हब हम इसे देखते हैं अभी इसको हमने थोड़ी देर और पकाना है कि हमारा चिकन गल जाए तिमाटर को अच्छे से हमने मैश करना है थोड़ा सा इसे मैश कर लीजे हातों से और फिर हम इसे दुबारा पकने के लिए रख देंगे बहुत ही मज़ेदार कड़ाई तैयार हो जाएगी अब हम टिमाटर को सिफ हमने टिमाटर गलने के लिए इसमें पांसे साथ मिनट और रखना है पांसे साथ मिनट हमारे गुज़र चुके हैं तो चलिए चेक करते हैं हमारी चिकन कड़ाई कहां तक पहुंची वाओ बहुत ही मज़ेदार कलर खुश्च्बू आ रही है आप इसे जरूर ट्राई कीजेगा यह पूरी तैयार हो चुकी है अब हम इसमें थोड़ी अद्रक हरा धनिया और हरी मिर्चे डाल कर इसे तो मिनट के लिए पकाएंगे बहुत ही मज़े की खुश्च्बू आ रही है आप इसे जरूर ट्राई कीजेगा बहुत जल्दी जटपड रेडियो जाती है कम चीजों में और वो सारी चीज़ें जो आपके घर में दस्तियाब होती ह दो मिनट हमारे हो चुके हैं तो देखते हैं कहां तक आई हमारी कड़ाई वाओ हमारी कड़ाई बिल्कुल तैयार हो चुकी है और हम फ्लेम बंद कर देंगे ये देखिए बहुत ही मज़े की लग रही है इसको खाने का वाके ही दिल कर रहा है अब मैं इसे बॉल में निका का पॉट लिया है ठीक है अब इसमें निकालूंगी मैं कड़ाई ये देखिए आप इसे जरूर बनाईएगा और मुझे कमेंट सेक्शन में बताईएगा के आपको मेरी कड़ाई कैसी लगी तो हमारी बहुत ही मज़ेदार रेस्टरिनल स्टाइल चिकन रेट कड़ाई बन स्क्राइब कीजिए मेरी वीडियो को लाइक कीजिए और कमेंट कीजिए ताकि मेरी होसला अफजाई हो सके और मैं और नई वीडियो आपके लिए ला सकूँ तब तक अपना बहुत खयाल रखिएगा अल्ला हाफिज